राजिस्थान का कंड कंड अपने शौर्य बलिदान भक्ति के साथ ही आध्यात्मिक एवं सांस्क्रतिक विरासत की वजह से भी लोगों के बीच आकर्षन का केद्र रहा है अब ऐसा ही एक और नया अध्याय विश्व पटल पर अपना इध्यास लिखने जा रहा है राजिस्थान के राजसमन जिले के नाथ द्वारा में श्रिनाथ जी की पावन धरा पर 379 फीट की विश्व में सबसे उची शिव प्रतिमा विश्वास स्वरुपम का लोकारपन महोच्चव 29 अक्टूबर यानी आज से 6 नुवंबर तक आयोजित किया जा रहा है महादेव के इस महा महोच्चव में 9 दिन तक धार्मिक, आध्यात्मिक, सांस्क्रितिक आयोजनों की धूम रहेगी मुरारी पापो की 9 दिवस ये रामकता इस महोच्चव को चार चांद लगाएगी और इसके साक्षी बनेंगे देश दुनिया से आए लाखो लोग भगवान शिव की प्रतिमा की आधार शीला अगस्त 2012 में रखी गई थी भगवान शिव की 379 फीट उची प्रतिमा को बनाने में 10 साल का समय लगा था इसे बनाने में 3000 टन स्टील और लोहा, धाई लाक क्यूबिक टन, कंक्रिट और रेद का इस्तमाल किया गया है 500 किलोमीटर की गती से बहने वाली हवा भी भगवान शिव की इस मूर्थी को नहीं हिला सकती भगवान शिव की मूर्थी का सिर ध्यान मुद्रा में 70 फीट लंबा है जिसके कारण इसे 20 किलोमीटर दूर से देखा जा सकता है शिव प्रतिमा पर विशेश रूप से 3D लाइट एंड साउंड का प्रयोग किया गया है जिसमें शिव स्तुति का प्रसारण किया जा रहा है यह पर्यटकों के लिए बेहत खुशी का केंद्र बनेगा राजिस्थान की सबसे उची शिव प्रतिमा की सुरक्षा का भी पूरा ध्यान रखा गया है इसे बारिश और धूप से बचाने के लिए इसमें जिंक और कौपर का लेप लगाया गया है नात द्वारा के गणेश टेकरी पर बनी उची ये प्रतिमा ड्रीम प्रोजेक्ट का हिस्सा रही है 51 भीगा की पहाडी पर बनी इस प्रतिमा में भगवान शिव ध्यान मुद्रा में बैठे हैं इस प्रतिमा का नजारा करीब 20 किलो मीटर दूर से ही नजर आने लगेगा बताया जा रहा है कि यह भारत में बगवान शिव की एक मात्र ऐसी मूर्ती है जिसमें लोगों के बैठने के लिए लिफ्ट, सीडिया, हॉल की विवस्था की गई है झाल